Garma-garam chai ke saath खाने के लिए आज हम आलू और ब्रेड का इस्तेमाल करके एक बहुत ही स्पेशल और स्वादिष्ट नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए यहाँ पर मैंने दो मध्यम आकार के उबले हुए आलू को रफली काट करके मिक्सी के जार में डाल दिया है। अभी इसमें हम एक कप जितना दूध डाल देंगे। ये उबाल करके ठंडा किया हुआ दूध है और ढक्कन लगा करके इसे पीस लेंगे। तो आप देख पा रहे हैं इसका बहुत ही अच्छा पेस्ट बन गया है। इस तरह का स्मूथ पेस्ट बना करके हमें तैयार करना है। अभी इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और पैन में एक टीस्पून जितना तेल डाल देते हैं। तेल हमें ज़्यादा नहीं डालना है और गैस को चालू कर देते हैं। अभी तेल हमारा गर्म हो गया है। चार से पाँच कलियां मैंने लहसुन के लिए जिसको महीन महीन काट लिया है। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो नहीं डालें, इसकी जगह पे आप हींग डाल सकते हैं और लहसुन को हम पका लेंगे। लहसुन का कच्चापन निकल जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। जैसे हल्की हल्की खुशबू आने लग जाती है तो उसमें आधा टी स्पून जितना राई डाल देते हैं और क्वार्टर टी स्पून जितना जीरा डाल देते हैं। आप देख पा रहे तेल मैंने बहुत ही कम डाला है, खाली मसाले थोड़े से पक जाए इतना ही तेल डालना है। अभी राई भी चटकने लग गई है। राई चटकने लग जाती है तो उसके बाद में दो मैंने हरी मिर्ची ली है, इसको महीन महीन काट लिया है। हरी मिर्ची को आप महीन काट के डालें। इसी के साथ मैंने आधा इंच इतना अदरक का टुकड़ा लिया जिसको भी मैंने छोटा छोटा काट लिया है। आप चाहे तो अदरक को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। लहसुन की हल्की खुशबू आने लगे उसके बाद में सब चीज़ें डालने शुरू करते हैं। इससे क्या सभी चीज़ें अच्छे से पक जाएगी। लहसुन का भी देखिए धीरे धीरे कलर आ गया है। अभी मैंने पाँच सात कड़ी पत्ते लिए जिसको मैंने पतला पतला काट लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। आंच को हमें इस समय मीडियम ही रखना है। सभी चीज़ें अच्छे से पक गई है तो यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है जिसको मैंने महीन महीन काट लिया है। प्याज को बहुत थोड़ा ही डालना है, हल्की सी खुशबू इसमें आनी चाहिए, खाली खुशबू के लिए डाल रहे हैं। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और प्याज को हल्का सा पका लेंगे। प्याज थोड़े से सॉफ्ट हो जाना चाहिए। अभी प्याज भी हल्के ट्रांसलूसेंट दिखने लग गए हैं और थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। अभी यहाँ पर मैंने चार आलू लिए जिसको कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो हाथ से मैश भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू लिए हैं। आंच को हमें धीरे ही रखना है। अभी इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो क्वार्टर छोटा चम्मच जितना इसमें हल्दी डाल देते हैं और आधा छोटा चम्मच जितना नमक डाल देते हैं। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं। सभी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। इसका पेस्ट इसी तरह से हमें बना करके तैयार करना है, ज़्यादा सूखा नहीं होना चाहिए कि हल्का हल्का गीला लग रहा है पेस्ट। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और लास्ट में इसमें एक नींबू का रस डाल देंगे, जिससे इसकी हल्की सी खटाई आएगी तो खाने में स्वादिष्ट लगेगी। ये गैस बंद करने के बाद में डालना है। एकदम परफेक्ट मसाला बन करके तैयार हो गया है। अभी इस मसाले को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं, जिससे जल्दी ठंडा हो जाएगा। इसी पैन में रखेंगे तो काफी टाइम तक ठंडा नहीं होगा। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक यहाँ पर मैंने चार ब्रेड ली है। ये मैदे वाली ब्रेड है, आप चाहो तो इसकी जगह पे आटे वाली ब्रेड भी ले सकते हैं। पर इस चीज का ध्यान रखें, इसके लिए आपको फ्रेश ब्रेड का इस्तेमाल करना है। एक दिन पुरानी ब्रेड होगी तो थोड़ी वो दरदरी हो जाती है, उस ब्रेड का इस्तेमाल नहीं करें, उससे recipe आपकी अच्छी नहीं बनेगी। अभी इसमें से हम एक ब्रेड को ले लेंगे और दूसरी ब्रेड को एक प्लेट में रख देंगे। सबसे पहले इसके साइड वाले हम निकाल लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा हार्ड पार्ट होता है। तो, तो इस recipe के लिए एजेस निकालना बहुत ज़रूरी है। इस एजेस के आप ब्रेड क्रम्स बना करके रख सकते हैं। ब्रेड क्रम्स बहुत ही अच्छे बनते हैं। इस तरह से पूरी ब्रेड के मैंने एजेस निकाल लिए हैं।
और इसको हम साइड में रख देंगे। अभी आप देख पा रहे हैं ब्रेड एकदम फ्रेश है, इसलिए सॉफ्ट भी है, तो इसको हम इस तरह से बेल लेते हैं। सॉफ्ट ब्रेड आसानी से बेली जाती है। दूसरी साइड से भी बेल लेंगे। कितने अच्छे से बेल करके तैयार हो गई है। यही आप एक दिन पुरानी ब्रेड लेंगे तो वो थोड़ी बिखरने लग जाएगी, तो उसे recipe अच्छी नहीं बनेगी। इस तरह से हम सभी ब्रेड को तेल करके तैयार कर लेंगे। और आप देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छे बेल के तैयार हो गई है। अभी इसमें से हम एक पीस को ले लेते हैं और बाकी को हम साइड में रख देते हैं। इसी के साथ जो मसाला हमने बना के रखा था ये भी एकदम ठंडा हो गया है। इस मसाले में से थोड़ा सा मसाला ले लेंगे। मसाला आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी इसमें डाल सकते हैं। हमने मसाला को इसीलिए गीला रखा ताकि आराम से इसे हम फैला सकें। तो देखिए आराम से फैल पा रहा है। यदि आपका मसाला थोड़ा सूखा हो गया हो पकाने के समय तो थोड़ा सा उसमें पानी भी डाल सकते हैं। पानी आप हल्का सा डालें जिसे आप आराम से फैला सकें। तो देखिए आराम से फैल गए हैं। अभी इसको हम रोल कर लेते हैं। तो ब्रेड सॉफ्ट है इसलिए आराम से रोल हो जाएगा। देखिए इस तरह से आप रोल कर लें। इस समय आपको देख के लग रहा होगा शायद ये खुल जाएगा, पर खुलेगा नहीं। साइड से आप इस तरह से निकल गया हो तो दबा दें। जिस जगह पे फोल्ड आया है उसको हमें नीचे रखना है, जिससे थोड़ी देर में और चिपक जाएगा ये। जिसे इस तरह से हमें रखना है। एक मैं आपको और दिखा देती हूँ। मसाला इसमें अच्छा भर के बनाते हैं तो खाने में स्वादिष्ट लगता है। एक केक के अंदर लगभग मैंने एक टेबल स्पून जितना भर दिया है। सब जगह फैल जाना चाहिए। अभी इसको हम गोल कर लेंगे। ब्रेड फ्रेश होती है तो आराम से भी गोल हो जाता है। देखिए ये वाला जो जहाँ हमने चिपकाया जॉइंट है, इसको हमें इस तरह से रखना है नीचे, जिस थोड़ी देर में अपना आप ही चिपक जाएगा। इस तरह से मैंने सभी को बना के तैयार कर लिया है और आप देख पा रहे हैं अच्छे से चिपक गए हैं, ये कोई भी निकल नहीं रहा है। जो आलू का मैंने मसाला बनाना बताया उसमें लगभग आठ बन करके तैयार हो जाते हैं। मैं अभी चार बना रही हूँ, चार हम बाद में बनाएँगे। अभी इन्हें हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और पैन में लगभग दो टेबल स्पून जितना बटर डाल देते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पे घी भी डाल सकते हैं। यदि आप घी डालें तो डेढ़ टेबल स्पून डालें और गैस को हम चालू कर देते हैं। अभी आप देख पा रहे हैं बटर अच्छे से पिघलने लग गया है। तो मैंने दस बारह कलियां लहसुन की ली है, जिसको महीन महीन काट लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। इसमें लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। यदि आप लहसुन नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हैं। उसकी जगह पे लहसुन के बाद का जो भी प्रोसेस है वो आपको सेम करना है। लहसुन की जगह हींग नहीं डालें। अभी आंच को हम मध्यम कर लेते हैं। मध्यम आंच में लहसुन को थोड़ा पका लेंगे, बहुत ज्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा कलर चेंज होना चाहिए इसका। हल्का सा लहसुन कच्चा रहता है उसका स्वाद इस recipe में ज्यादा अच्छा आता है। अभी लहसुन की बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग गई है और हल्का सा इसका कलर चेंज हुआ है। इसे लगभग मैंने एक से डेढ़ मिनट तक पकाया है। अब जो आलू का हमने पेस्ट बना के रखा है वो इसमें डाल देते हैं और सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, इसको खाली अच्छे से मिक्स करना है। तो अभी आप देख पा रहे हैं मिक्सी के जार में काफ़ी चिपका हुआ रह गया है, तो आधा कप जितना दूध इसमें और डाल देंगे और इसे वापस चला करके पैन में डाल देंगे। कुल मिला के यहाँ पर मैंने डेढ़ कप दूध का इस्तेमाल किया है। जब भी हमारी recipe एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगी। अभी इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो साइड में गीलापन है वो भी इसमें मिक्स हो जाएगा और एकदम अच्छा स्मूथ पेस्ट बन करके तैयार हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं कि सभी अच्छे से मिक्स हो गया है। अच्छे से मिक्स होने के बाद में इसमें एक टीस्पून जितना ओरेगानो डाल देते हैं। ओरेगानो आपके पास नहीं हो तो पिज्जा सीजनिंग भी डाल सकते हैं। अभी इसमें क्वार्टर टी स्पून जितना नमक डाल देंगे, क्योंकि बटर के अंदर भी नमक होता है, इसलिए हमें नमक कम डालना है। अभी अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद में यहाँ पर मैंने चार क्यूब चीज के लिए है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है।
चीज़ को आपको कद्दूकस करके ही डालना है और गैस बंद करने के बाद में डालना है। चीज़ में भी थोड़ा नमक होता है, इसीलिए मैंने बेस में नमक थोड़ा कम डाला है। और चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीज़ को हमें पकाना नहीं है इसमें, क्योंकि ये गर्म है इसलिए चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाएगी। खाली इस तरह से मिक्स कर लेंगे, चीज़ अपना आप पिघल जाएगी इसमें। इस तरह से पूरी चीज़ इसके अंदर अच्छे से पिघल गई है और पेस्ट हमारा देखिए एकदम स्मूथ बन के तैयार हो गया है। इसी तरह से स्मूथ होना चाहिए। ये हमारे नाश्ते के साथ खाने के लिए बहुत ही स्वादिष्ट आलू और चीज़ का डिप बन करके तैयार हो गया है। इसका स्वाद तो इतना अच्छा होता है कि आप चाहे तो कोरा भी खाएँगे तो मुंह को लग जाता है। इस तरह से बना करके आप फ्रिज में रख देंगे तो दो तीन दिन भी चल सकता है, क्योंकि आलू की चीज़ होती है वो जल्दी खराब हो जाती है, पर बहुत स्वादिष्ट होता है, दो तीन दिन भी रहता नहीं है। कोई भी नमकीन के साथ में ब्रेड के ऊपर कैसे भी लगा के खा सकते हैं, चाहे आप रोटी के ऊपर भी लगा के खाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। अभी इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और बाउल में सबसे पहले क्वार्टर कप जितना गेहूं का आटा डाल देते हैं। जो रोटी बना के तैयार करते हैं वही वाला आटा है। और इसी के साथ अच्छे स्वाद के लिए इसमें क्वार्टर कप जितना ही बेसन ले लेते हैं। आप चाहे तो पूरा बेसन भी ले सकते हैं, आप चाहे तो पूरा आटा भी ले सकते हैं। ये दोनों मिक्स करके बनाएंगे तो उसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अभी इसमें एक टीस्पून जितना चिली फ्लेक्स डाल देते हैं। चिली फ्लेक्स आपके पास नहीं हो तो आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डाल देते हैं। हरा धनिया से इसका लुक बहुत अच्छा आएगा और खाने में स्वाद भी अच्छा लगेगा। और क्वार्टर छोटा चम्मच जितना इसमें नमक डाल देते हैं। नमक आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है इसमें। और दो पिंच जितनी इसमें हल्दी डाल देते हैं। और एक पिंच जितना मैंने मीठा सोडा लिया है, ये बस इतना ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ हमने इसमें बेसन डाला है, इसीलिए दो पिंच जितना ही लगभग अजवाइन डाल देते हैं। अजवाइन डालने से क्या बेसन है पाचन में हल्का रहता है, तो थोड़ा सा हमें अजवाइन डालना है और इस तरह से मसल के डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद में थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे। पानी आप कभी भी थोड़ा थोड़ा करके डालें। इसका हमें बहुत गाढ़ा गोल नहीं बनाना है, थोड़ा सा पतला गोल बनाना है। जैसे बटाटा वड़ा का गोल बनाना है उससे थोड़ा पतला गोल बनाना है इसका, उसके जितना गाढ़ा गोल नहीं होना चाहिए। देखिए इसका गोल थोड़ा मैंने पतला बनाया है, मैं चम्मच से आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से फ्लोइंग गोल होना चाहिए और पतला गोल है। देखिए इसके ऊपर पतली सी लेयर लगी है, ऐसे करेंगे तो इसके ऊपर पतली सी लेयर लगी है। और इतना गोल बनाने में लगभग मेरे आधा कप से एक टेबल स्पून जितना ज़्यादा पानी लग गया है। अभी साइड में तेल भी गर्म हो गया है, तो जो बेसन का हमने गोल बनाया है उसके अंदर सबसे पहले हम इस तरह से लगा देंगे। सबसे पहले कॉर्नर वाला है उसको लगाने का है, साइड वाला लगा के फिर आप इसमें पूरे को डुबा देंगे। इसको इस तरह से लगा करके सीधा आप ये तेल के अंदर डाल देंगे। यहाँ मैं आपको याद दिला देती हूँ आपको हमारी recipe कैसी लग रही है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें जरूर बताएं। यदि आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे लाइक करें और यदि फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को फॉलो कर सकते हैं और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन जरूर दबा दें। देखिए पतली पतली हमने लेयर लगाई है पर आराम से ये चिपक गई है। इसके जॉइंट भी आप देख पा रहे हैं अच्छे से देखिए चिपक गए हैं, कोई भी खुला नहीं है जॉइंट इसका। उलट पलट के हम इसे गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए अभी कलर भी अच्छा आ गया इसका। इस तरह के कलर आ जाने के बाद में मैं निकाल ली हूँ। इस तरह से हमने चारों रोल्स को फ्राई करके तैयार कर लिया है। आप देख पा रहे हैं दिखने में कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। इसके बाहरी कवर के लिए हमने आटा ऐड किया है, जिस कारण से बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं। आप इसकी आवाज़ सुन पा रहे हैं।
बाहर की लेयर बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार हुई है। और इसी के साथ अंदर जो ब्रेड और मसाला है वो बहुत ही सॉफ्ट है। इस तरह के नाश्ते को खास तौर से आप आलू और चीज़ की डिप के साथ खाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। तो आप भी अपने घर में इसे ज़रूर ट्राई करें। फिर मिलेंगे ऐसे ही दूसरे video में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।